कि नमस्कार विवोस मैं हूँ अमीश देवगन और मेरे साथ बात करने के लिए दीदी मा है आप बोलेंगे दीदी मा यह साधवी है साधवी रिधंबरा इनका नाम है और राम राम लला का दिव्वे भव्वे मंदिर बन रहा है वो हमारे स्टूडियो में मौझूद है साधवी जी आपका अबिनंदन है न्यूज 18 के मंच पर धन्यवाद है मेरा पहला सवाल तो यह है कि मंदिर आंदोलन के दौरान लिया गया राम मंदिर का प्रण 31 वर्षों बाद प सोचा था कि यह हो जाएगा 31 साल पहले बिलकुल अमिश सोचा था कि संकल्प अगर बिकल्प रहित हो तो फिर वो सिद्धी के दरवाजे पर पहुंचा देता है और यह भी सोचा था कि तब व्यर्थ नहीं जाता साधना ना व्यर्थ कभी जाती चलकर ही मंजिल मिल पाती फ इसलिए वो जो चरण थे दूल दूसरीत हुए छालों से भरे रक्तरंजित हुए ठके भी हारे भी लेकिन एक चित में लगन थी कि यह रवानी तब तक चलनी है यह प्रवाह तब तक रहना है जब तक मंजिल नहीं मिल जाती और अब हम 22 जनवरी को हमारे राम जीय योद्य आ रहे हैं और हम सब लोग भारी आनंद में आपने सही कहा कि यह अन्याय हो जाएगा कैसा लग रहा है क्योंकि अमिश क्या होता है ना गूंगा गुड़ ठाले पर उसका स्वाध कैसे बताए वह अनभव तो कर सकता है उस मिठास को पर व्यक्त नहीं कर सकता क्योंकि मैं पढ़ राता मैं तो बहुत छोठा था उनने सो बानवे में ग्यारा बारा साल कर रहा हूंगा आपको तब से सुनता हुआ रहा हूं और आज भी जब मैं पढ़ा ही उसको पढ़ता हूं तो कई बार लोग जंगलों गुफाओं और बिखारियों के बीच में रहना सब लोग मंदिर आंदोलन के साथ जुड़े ऐसा नहीं था कि वो आंदोलन कोई जिसे कहते हैं पॉलिटिकल आंदोलन था वो एक जन्मानस का आंदोलन था जो देख के पता लगता है नहीं तो वो साधू जो गंगा के तट पे रहते थे ना जिनको धन से मतलब ना जिनको राजनीती से मतलब ना किसी और विचार से मतलब वो सिरफ राम के अपने मंदिर बिनाने के लिए निकल पड़े थे निश्चित रूप से अमिश आपने सही का कि संतों का धन राम जी ही है ना धनियों के तो धन है लाखो मुझ निरधन के धन बस तुम हो कोई पहने मानिक माल कोई लाल जड़ावे कोई रचे महावर महंदी मोतियन मांग भरावे सोने वाले चांदी वाले पानी वाले पीतल वाले तन के तो सो सो शिंगार हैं मन के आभूशन बस तुम हो तो संतों का धन तो राम जी ही है राम जी का नाम है और ऐसे विरक्त संत अमिश जब मनसा वाच्चा कर्मना इस कारिय के साथ लग गए अपनी व्यक्तिगत देखो अमिश सादूओं का जो विलास होते हैं वो आत साथ जी राम मंदर आंदोलन से आपका जुडाव कैसे हुआ यह इस समय आज की पीडी आपसे जरूर जानना चाहेगी क्योंकि शायद आज जो लोग 20 साल के हैं बाइस साल के हैं पच्चिस साल के हैं उनका तो जर्म भी नहीं हुआ था वो जरूर जानना चाहेंगे और मैं अपके मार्ग दर्शक इसपस्ट होते हैं क्योंकि मैं तो बहुत चोटी उमर में सन्यासी हो गई और मेरे गुर्देव यूग पूरश स्वामी पर्मा नंजी महराज वो एक बहुत ब्रह्म ज्यानी संत हैं और वो संत भी हैं और सिपाही भी हैं और उन्होंने बताया कि ज आस्ट धर्म क्या है अगर हमारे भगवान राध्यों के जन्म भूमियों पर पराभवी युग के प्रतीक खड़े हों है ना तो लज्जित होई पीडी दर पीडी लज्जित हुई अपमानीत हुई प्रतारीत हुई व्याकुल हुई आहत हुई अब इतना बड़ा दर्द ह हिमाले में से कोई समाधान की गंगा भी तो निकलेगी तो फिर उनकी प्रेड़ना से राम जनम भूमी का जब अंदोलन प्रारंब हुआ मैंने सर्यू का जल हाथ में लेके शपत ली कि ये सर्यू मया मेरा तन मन धन मेरा सर्वस राम जनम भूमी के लिए राम जनम भूमी मुक था कि अपने को हिंदू कहना सामपरदायक जो ए वो टीका लगा दिया जाता था उस पे टिपणियां होती थी वातावन बहुत प्रतिकूल था लेकिन अमिश एक बात दिल को लगती थी कि जब लक्षमन ने कहा राम जी से कि राम भाया देखो सोने की लंका कितनी सुन्दर है और वो राम लला की जन्म भूमी इस तरह की दशा में हैं ये देखके मन में प्रेरणा नहीं हमिश वेदना पैदा हुई और आप जानते हो कि जब वेदना होती है तो हो गई है पीर परवत सी पिगलनी चाहिए इस हिमाले से कोई गंगा निकलनी चाहिए लेकिन इतनी लंबी लड़ाई लड़ी गई साड़े पांत सो वरसों की लड़ाई थी पचास वर्शों की पिखाश वर्षों की कई लड़ाई थी अधि नमन में आया कि राम लला को खुद खडे ओकर कोट में कहना पड़ रहा है कि मैं वहाँ मेरा जन्म वहाँ हुआ हमेशा यक्ष प्रश्न आज भी खड़ा है सब के सामने जब इस तरह के विरोधी स्वर बुलंद होते हैं तो लगता है कि भारत की जड़ों से भारत की धरती से भारत की परंपरा से जुड़के अपने सवभग्य को अनभव क्यूं नहीं किया जा रहा क्यूं पर कियों को सिर प्रश्न पे चड़ाया जा रहे क्यूं अपनी आपको नहीं पहचाना जा रहा और क्यूं राजनीती इतनी हावी तुस्ती करन की राजनीती हो बोट की राजनीती हो यह सारी बीडह यति को अपनी ने देश में राम जनव भुमी के लिए 500 साल लड़ना पड़े जी इससे समझ में आता है कि अपने घर में शरनार्थी होकर जीने का या फिर उपेक्षित होकर जीने का दर्द क्या होता है मेरा है आप से साधवी जी की बीजेपी पर आरोप लग रहा है कि ये श्रे लेना चाह रहे है नरेंद्र मोधी पर अमिट शाप पर इन सब पर आरोप लग रहा है जेपी नड़ा पर कि ये लोग क्रेडिट लेना चाह रहे हैं ये क्रेडिट की भूकी है बीजेपी असल में क्योंकि आप से भेतर इसका जवाब कोई नहीं देगा श्रे किसको मिलना चाहिए इसका अमिश श्रे तो सबको है उनको भी है जो कारसेवकों ने बलिदान दिया सबसे पहला श्रे तो उनको है ना जो माताओं ने अपने अंगूठे के रक्ट से अपनी संतानों के माते पे तिलक किया आमिश के जा पुत्र तू अगर राम के काम आ जाएगा तो मैं धन्ने हो जाओंगी श्रे तो उनको जाना चाहिए ना जिनोंने मांग के सिंदूर ने उच्छावर की है उनको भी तो श्रे जाता है ना जो उन भाईयों को खो चुकी है बेहने जो कलाईयों पे रक्षा सु मर्थन दिया बाकी गालियां दे रहे थे प्रतिबंद लगा रहे थे कोस रहे थे और वितंडा बाद कर रहे थे भारती जंता पार्टी के अध्यक्ष थे उस समय श्री लाल कृष्णा अडवानी और रामरत लेकर निकले थे इसलिए उनको भी श्रे जाना चाहिए और पिर सबसे बड़ी बात है हमिश जब देश के प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी जी ने भूमी पूजन के समय राम लला के सामने दंडवत परणाम किया तस्वीर है मेरे पास क्या दृष्च था देवता पुष्प वरस्टी कर रहे थे हमने हमने बहुत दंश जेले है हमिश इस द सार्थियों ने अपनी चेतना को गुलाम नहीं उने दिया संतों ने कहा संतन को कहां सीकरी सो काम आवत जात पनहिया तूटें विसर जात हरी नाम संतोंने कहा हम चाकर रगुवीर के पटो पड़ो दरवार तुलसी कहा होएंगे अव नरके-मनसबदार हम किसी मनुष्य की की चाकरी तोड़ी करेंगे हम तो अपने राम-जी की चाकरी करेंगे इसलिए हम राज नहीं तिक गुलामियां जेलते रहे पर आत्मा हमारी कभी गुलाम नहीं रही मैं तस्वीर वो चला रहा हूं जिसमें प्रधानमंत्री मोधी डंडवत प्रणाम कर रहे हैं वो ये तस्वीर है और जब आपने ये द्रिश्य देखा आप कह रहे हैं आप अभीभूत हो गई जब निर्ने आया रामलला के पक्ष में तब भी आप अभीभूत हो गई होंगी क्या आपको लगता है कि आपको यकीन थ कि एक दिन देश का प्रधानमंत्री आकर जो इंडाल के शडवानी के रत का सार्ती बना था वो नरेंद मोधी आकर डंवत प्रणाम करेगा और वो प्रधानमंत्री होगा अमिश ये मां भारती है ना ये चिनमई सत्ता है ये खाली भूमी का टुकड़ा नहीं है और हम संसकारों की पाठशाला में से निकल कर बाहर आये हैं और वो भारत को समझते हैं भारतिये जन के मन को समझते हैं और सबसे बड़ी बात है कि अयोध्या में तो कोई प्रधानमंत्री गया नहीं हमिश ये तो पहले देश के प्रधानमंत्री हैं जिनोंने सनातनियों के चित क को चूलिया है जब वहां दंडवत पणाम किया उन्होंने तो मा भारती जो भारत भूमी है उसका ऐसा पुत्र जिसने भारत की परंपरा का सम्मान करके इतना अद्वुत द्रिश्य उपस्तित कर दिया हमारे पास तो शब्द नहीं थे हम तो जूम रहे थे अहलादित थे अन में 2014 में जब मोदी सरकार बनने के बाद आपने कहा था कि राम रहेंगे ठाट में भक्त रहेंगे ठाट से ऐसा नहीं होना चाहिए अब यह मंदिर बन रहा है 22 जैनवरी को प्रान प्रतिश्टा होगी आपकी विशेष तैयारी क्या है हमारी विशेष तैयारी तो कुछ रहे आपके पृएप आपके फुराने अगत तो मैं सोच रहे हूं वो सब्सक्रान विशेष तैयारी कई रहूं पाती ओए वेले हैं लेकिन ने देम वी ने काल रहे हुआ है आपके पुराने एक वाइट मैं निकाली है और उसको हम प्ले करते हैं साद्वी रिधंबरा जी ने क्या कहा था आईए आपको विवर सुनाते हैं फिर आपका रियाक्शन लेता हूं मैसपे आपने कहा, गर्फ से कहो, हिंदू हिंदूस्टान हमारा है, और साथ ही साथ, जहां मस्जित हैं, वहीं मंदिर बनेगा ये बात भी कही. अब ये मंदिर संपूर हो गया है बन गया है तो आपको एक भावुक पल भी आता होगा कि वो वक्त था जब मंदिर की कोई बात नहीं सुनता था अब सब लोग मंदिर जाना सब कह रहे हैं कि हमें नियोता आना चाहिए अमिश बहुत पीडा जेली है और प्रतिक्षा बहुत पीडा देती है और अगर आप गली गली गाओं गाओं लोगों को गूम गूम के प्रेणा देते हो कि आप आओ अयोध्या आओ अयोध्या और फिर वहाँ बलिदान होता है और उसके बाद मंदिर का कोई समधान नहीं हो तो कैसा अपराद बोध होता है ऐसे अपराद बोध के पत्थरों के नीचे हम दबे रहे हैं इतनी हताशा इतना विशाद चित में के ये सारे तप ये सारे संकल्प ये क्या अधूरे रह जाएंगे तो बीवल होके राम जी से प्रार्थना करते थे राम जी आप युद्धार कीजिए भारत के अंदर कुछ इस तरह के वातावन का निर्मान हो हम इस जब हम लखनव का बैभव देखते थे और पिर अयोध्या की शिरी हिंता देखते थे तो मन चित व्याकुल होता था और मैं समझती हूँ कि हमारे हिर्दे की उस करुण पुकार को प्रभू ने सुना और आज ये दिन दिखाया जब कार सेवकों पर गोली चली उस दिन जब आपको पता लगा को कि टेक्नोलोजी का योग नहीं था जब वो जानकारी मिली कि कारसेवकों पर गोली चली है और उस समय के लोग कहते हैं कि सर्यू लाल कर दी गई थी 300 से जादा कारसेवकों को गोली लगी थी उनकी हत्या हो गई थी और सरकारी रिकॉर्ड में शायद 16 है या 24 है जो मुझे ध्यान में आ रहा है क्या कहना चाहती है उस पल को याद करें हमीश हम तो उस समय जब वहां से निकले अयोध्या के लिए तो हम बेश बदल के निकले लेकिन कानपूर में पुलिस ने हमको पकड़ लिया था रुफतेपूर जेल में कैद कर दिया था लेकिन आप देखो कि रामचंदर परमांस जी महराज दिगंबर अखाड़े की छत जो थी उस पे सामी बामदेव जी महराज और पांच जन्ने के पहले संपादिक भानु परताप शुकल जी और भी संत विरक्त संत खड़े थे अपनी आखों के सामने अपनी संतानों के इस उत्सर्ग को देखना कितनी पीडा देता है, कितना दुख देता है तो ऐसे विरक्त संतों की आत्मा और उसमें जब ब्याकूलात्मा पीडित आत्मा में से जब आह निकलती है ना मिश्च तो वो बड़े बड़ों को ले डूबती है, क्योंकि वो ऐसे निहत्यकार से वक्त थे, जो सिर्प राम जी के लिए योद्या आये थे, उनकी चाती पे गोलिया उतारी गई, सर्यू का जल कितना रोया होगा, योद्या की गलिया कितनी उस समय व्याकुल हुई होगी, उसकी कल कलपना करके भी हमारी आत्मा सिहर जाती थी, लेकिन आप जानते हो अमिश, पुष्प तो बहुत खिलते हैं, मुर्जा भी जाते हैं, जो भगवान के चर्नों में चड़ जाता है, हम उसको सार्थक मानते हैं, लेकिन इस तरह का बरताओ, राजनेता करेंगे, ये कभी कलप अवसाद में चली जाती, क्योंकि लेकिन ये बात जरूर है, मेरी तो बलिदानों की परंपरा 500 साल पुरानी है, इस्तरियों के बलिदान हुए, अखाडों के नागा सादूं के बलिदान हुए, तरुनों के बलिदान हुए, 500 साल हमने अपनी उस आस्था की जोत को जगाए रखा और आज वो प्रताप है उसका के हम 22 जनवरी को योद्या राम आ रहे हैं तो इस बात का ये हश्र आनंद है कि वो सारे तप, वो सारे वलिदान, वो सारी कोशिशे राम मंदिर निर्मान के साथ सफल हो गई और सार्थक हो गई आपको याद है जब गुम्मत गिराया गया आपको वो वक्त याद है उस पर आप क्या कहना चाहती है क्योंकि उस विशे को लेकर पिक कल्यान सिंग की सरकार तो चली गई थी और ततकालीन गहे मंतरी चवान साब ने उन्हें फोन किया था कि क्या हालात है तो उन्हें बुला ह हालात तो यह हैं कि गुम्मत में डैमेज हो गया है लेकिन मैं गोली नहीं चलाओंगा। क्या आपको लगता है उस समय जो हालात बने थे और कल्यान सिंग की सरकार चले गई थी, बीजेपी की तीन सरकारे और वर्खास्त कर दी गई थी। अमिश उन्हों ने बहुत सुनदर बात कही थी कि मैं शिराम जी के लिए हजारों सत्ताएं न्योचावर कर सकता हूं। कुछ लोग ऐसे होते हैं अमिश जी जिनके लिए सत्ता साधन होती है, सध नहीं होती arguments सत्ता का सत्य ये है कि वो साधन हो और सत्य को समर्पित हो। दूसरी बात ये है कि इतने बड़े बलिदान, इतने बड़े उत्सर्ग, इतना बड़ा साहस, इतनी बड़ा त्याग और ततिक्षा उसका ये प्रतिफल था और मैं समझती हूँ कि कोई संगठन, कोई संस्था की योजना नहीं थी अमिश्ट जी ये तो नियती और नियंता क के द्वारा निश्चित की गई योजना थी, एक एक कार सेवकों के बीतर जैसे पवन पुत्र हनुमान प्रवेश कर गए हूँ, वो कोई योजना के अंतरगत नहीं हुआ, और नियती के द्वारा निश्चित था, कैसे कार सेवक राघव के रणंजे बन गए, और माधव के धनंजे बन गए, जो कील अवद के सीने में सदियों से पड़ी कसकती थी, और लजजित थी, पीड़ी, दर पीड़ी, जीवन को शाप समझती थी, ऐसी तो दशा थी, लेकिन वो घटना घटी, और उसके बाद उसके, उसकी भूमी के अंदर, मंदिर के साक्षे प्रकट हो गए, राम जी की लीला थी, और मैं तो अमिश जी सदाईवे की बात कहती हूँ, कि राम जी करा रहे है, राम जी का काम है, राम जी के काम में काहे का विराम है, जिन्दा रहे तो जग जीवन ललाम है, मर भी गए तो रहने को स्वर्ग धाम है, हमको तो काम बस राम जी के का से राम जी का मंदिर बनेगा धूम धाम से ये वो संकल्प विकल्प रही तो संकल्प और आज हम हैं सिद्धी के द्वार पर जी लेकिन एक दौरता आप पे भी बड़े सारे केस थे आपको भी पुलिस लेने पहुंच गई थी और आपने चच्चे-चलांग मारी थी ये कहान तो इतनी जादा हैं ललीतपुर के अंदर मुझे पुलिस पकड़ने आ गई और संगठन की ये निरने था कि पुलिस ना पकड़ पाए और जागरण करना है तो कैसे कितना बचना पड़ता था मैंने उस घर के अंदर साड़ी पहनी और गूंगट निकाला एक साल का बच्चे को उसके घर पहुंचाया और मैं अगली सभा में पहुंच गई एक उस बच्चे से कभी मुलाकात हुई उसकी मा ने बताया कि तू सादवी की गोद में चड़के उनका रक्षा कवच बन गया था और फिर आप देखो अमिश रक्षा कवच कोई कैसे बनता है वो भेश धारण करो चाहे अभी पुखराया में सभा करते करते मैं पहुंची उत्तर प्रदेश में मेरे पर प्रतिबंद था तो पुलीस से बचने के लिए मैं अपनी कौन से साल की बात है ये सन और मुझे याद नहीं तो उसमें क्या हुआ कि मैं अपने तेले में बहुत तर में प्रतिबंद था तो मैंने कपड़े दूसरे पैनने हुए थे कारी करता दोड़ं के अमिश्च साथ आठ राम नामी चादर ने आए उ запत बांदी शरीर पे बांदी राम नामी चादरों में लिपटके मैं जनता के बीच में दूसरी बात जनता को प्रतीक्षा होती थी मेरे अंदर ये संकल्प होता था कि मुझे किसी कीमत पे अपनी एक भी सभा नहीं चोड़नी तो ये बहुत दरता थी और मेरे मंडल का मेरे गुर्देव का सब का बहुत बड़ा सहयोग था जिसके कारण ये जागरण संभव हुआ एक मूर्ति को लेकर विवात खड़ा हो गया है कॉंगरेस के बड़े नेता है फॉर्वर मद्ध पृदेश के सीयम है दिगवेजे सिंग वो कहते है वो अली मूर्ति का गई जो प्रकट हो गई थी उस मूर्ति को क्यों नहीं लगाया जा रहा अब नई मूर्ति क्यों विराजना चाहते हैं उस रूप में विराजना चाहते हैं। कितनी विचित्र बात है इस देश के अंदर। कितनी विराजना चाहते हैं। कितनी विराजना चाहते हैं। बहुत लंबे लंबे फ्लाई ओबर दे दो। सारा विश्व जो है इसी भव्यता से भरा हुआ है। लेकिन भव्यता के पीचि अगर दिव्यता नहीं होगी ना तो व्यक्ति सुविधाओं में तो होता है पर सुखी नहीं होता। तो देश के प्रधान मंत्री सुविधा भी दे रहे हैं और सुखी करने का प्रियतन भी कर रहे हैं। लेकिन आरजडी की लालु यादव ने तो रहत रुखाता अडवानी जी का उनके बेटे कह रहे हैं कि जब बिमार पढ़ोंगे तो मंदिर थोड़ी जाओंगे अस्पताल जाना पढ़ेगा तुम्हें। लेकिन अमिश उनको तो ये भी पता है कि जब डॉक्तर हाथ खड़ा कर देते हैं तो फिर वो यही कहते हैं राम जी से प्रार्त ना कर लो तबी स्वस्तों होगे। तो मेरे पीछे पढ़ गयते सब लोग लेकिन भेलाल आपके जब आपने उनको भी उत्तर दे दिया होगा। पहले तो पूछा गया कि राम किस कमरे में राम की माने राम को जना कॉंग्रेस के नेता ने ये बोला था। अब कहा जा रहा है क्या कहा जा रहा है सुना दिता हूँ मैं जितेंदर रवाड NCP शरत पवार की पाटी के बढ़े नेता है क्या कहने सुनी जला मर्ब नाम क्षत्रिय था, तो श्रत्रिय का खाना ही माउसा हरी होता है कि इश्वर और पर्मात्मा को भी जातियों में बांधा जा रहा है और ऐसे पापियों की किसी बात का मैं उत्तर क्यों दूँ आप बताएगे वह आपने आपको स्वयम व्यक्त कर रहे हैं कि वो क्या है उनकी सोच क्या है विपक शिश्ले परिशान हो गया उन्हें को लग रह है इसलिए मैं यह बात भूल रहा हूं आपको अविश्जी पबलिक जानती है जनता जानती है जो जनता के मन को समझते है उनकी परंपरा का सम्मान करते हैं जनता के आशिरवाद भी उनको प्राप्त होते हैं और आप आपको पटे निमंतरण तो सबको था निमंतर इस जग ने लगा रहे हैं और हमी सबसे बड़े दुर्भाग्य की बात है वो हमारे जाजवलेमान इतिहास को मित कहके बदनाम करते हैं इससे बड़ा पाप कोई नहीं हो सकता जो रामकृष्ण की परंपरा का विरोधी हो भारत का सपूत नहीं हो सकता आखरी दौर है चर्चा का राम राम मंदिर बन गया राम जी आ रहे हैं पूरा विश्वत राम हमें हो गया अब काशी और मतुरा की लड़ाई भी कोट में चली गई है क्या कहना चाहती है आप आप खुद विंदावन से आती है जी बिलकुल ऐसा है अमिश जी अयोद्या की लड़ाई हमने संघर्ष किया और कोट की नयाय की प्रकिर्या से भी गुजरे पर काशी विश्वनाथ और क्रश्न जन्मभुमी नयाय की प्रकिर्या से हमें प्राप्त होगा मनुष गवाही देने में जूट बोल सकता है हमिश लोभी हो सकता है या भैवीत हो सकता है जब पत्थर अपनी जुवानी अप एक बार प्ले करते हैं हिंदू एक धोखा है जिसे हम हिंदू धर्म कहते हैं वो कुछ लोगों के लिए धंदा है समाजवादी पार्टी के महासाजव है क्या कहना चाहती है इनके बारे में आप और बार बार कह रहे हैं यह राम चरित्र मानस पर भी सवाल खड़ा कर चुके हैं मुझे तो समझी नहीं होता भाई बहन नहीं होते हिंदू धर्म अगणी की साक्षी में इन्होंने भी बिवा किया होगा अपनी पतनी से धर्म पतनी को स्विकार किया होगा धर्म के द्वारा दी गई बेवस्ता है भाई बेहन की बेवस्ता धर्म के द्वारा प्रदत बेवस्ता है नेता अपनी जिम्मेदारी नीभाता है वो अपना धर्म नीभाता है पुत्र अपना धर्म नीभाता है माता पिता के प्रती माता पिता अपना धर्मनी बाते हैं अपनी संतानों के प्रती नागरी का अपना धर्मनी भाते हैं अपने रास्ट के प्रती रास्ट भी उनको अपनी सुरक्षा देता है यह धर्म ही है और धर्म जीवन से निकल गया तो हम पशू है और धर्म ही हमें मनुष्य बना सबसे बड़ी बात है अगर छोटे बच्चे को बेडियों में चोड़दो ना तो वह बेडिया बन जाते हैं संसकार ही उसको मनुष्य बनाते हैं धर्म यही संसकार देता है कि हम मनुष्य बने संबेदन शील बने अपनी धर्ती को सश्चे शामला बना कर रखें और करतव्यों का प्रभू श्री बहुत बहुत शुक्रिया आपका साध्वी जी आप हमारे मज़ पर आई आपने अपनी बात को रुका बहुत बहुत अवेलं दन आपका बहुत भाँ धन्यवाद अमिश्य आपको बहुत बहुत धन्यवाद अगर अगर आप कर दो